तो आज हम जिसमें एक explanation करने वाले हैं, जिसका नाम है All of Us Are Dead, उसके IMDb rating है 7.6, तो में विरू होती है, जहां उतीज बार इस पर देखते हैं, एक विल्डें की चत पर, जहां कुछ लड़के, पत्सरे ड़के को तंग कर रहे होते हैं, जिसका नाम जिंसू होता है, और वो ल लड़का उसे बहुत मार रहे होते हैं, उसी पीच हम देखते हैं कि वो लड़का जॉंबी बन जाता है, और उन पर हमला कर देता है, तभी इसी पीच वो लड़का बिल्डिंग से नीचे किर जाता है, यहां हॉस्पिटल में डॉक्टर उस लड़के की हेल्थ कंडिशन की बात कर रहा होता है, और बताता है कि उस लड़के की अड़ियां टूप चुकी हैं, तभी एक शक्स जो उसका पिता होता है, जिसका नाम लिए होता है, उस्पिटल के अंदर आता है, और दवे को अपने लड़के के कमरे में चला जाता है, और तभी हम देखते हैं कि वो ल लुकों को मानना चाहता था और वो ऐसा दुबारा नहीं करीगा जिसके बाद उसके पिता कहते हैं कि सब ठीक हो जाएगा और तभी वो लड़का हिलने लगता है और उसका पिता उसे रोता है कि तभी वो जॉंबी बनने लगता है उसके बाद उसका पिता पुरी तरह एक कित कर रही होती है Ugh और बीच्छ किसी चीज्ती की आवाज आती है वह दरोसा खुलकर एक लेब के अंदर जाती है जहां उसे एक softly अधो को खुलकर देखती है जिसके अंदर एक छुगा होता है वह अपना हाथ श के अ कि वो चुहा उसे काट लेता है और वो चुहा काफी उस सैल हो जाता है। इसी तोरा नू प्रफेसर लैब में आता है जिसके बाद वो वहां से निकल दी है। उसकी उंगली पे खुन देखकर प्रोफेसर उसे पकड़ लेता है। स्कूल के बाद दो लगे जिसका नाम सुकर रेस्टरेंट जाते हैं। उसी बीच आइसक कहती है कि साइंस प्रोफेसर के बारे में अफ़ा है कि उससे सोड़े मास की बदबू आती है। उन जो कहती है कि उनके बेटे के गुम हो जाने के बाद वो स्कूल लें आये और जिस दिन वो स्कूल आये तो उनसे काफी बदबू आ रही थी और वो अपने बेटे की मौत के बाद काफी अजीब हो गया है। स्कूल के स्टूडेंट उनके लड़के को बहुत टॉर्चर करते थे। रात के समय इधर स्कूल में हम एक वर्डन को देखते हैं जो स्कूल का राउंड ले रहा होता है। उसी बीच हम लोग उसका वीडियो बर भना रहे होते हैं। उसी दीच एक लड़का जिसका नम सुयॉकह होता है वहां आता है। वह उन वहां से ले जानी लगता है तब ही उनमें से एक ड़का उसकी वीडियो वाइरल करने को कहता है। वो लड़की इसी बात से डर जाती है और वो लड़का भी उसके साथ चला जाता है। अब वह लोग दुबारा से उसके कपड़े को पताते हैं। जहां वो किम को उसे कुछ injection देता है और वो बेहुश होने लगती है। अब ली साइंस क्लास ले रहा होता है जहां वो क्लास को बताता है कि वायरस एक लेपिंग और्गनिजम है। तब ही एक स्टूडेंट्स इनसे कहता है कि किताबों में लगा है कि वायरस एक लेपिंग और्गनिजम नहीं होता जोस पहली सबसे कहता है कि किताबें गलत होती है। उदर साइंस लेब में किम अब पूरी तरह जोंबी बन जाती है और उसी बीच उसके हाथ खुल जाते हैं। इदर सभी स्टूडेंट्स की क्लास चल रही होती है तब ही किम बहुत दुरे हाल में वहां आती है। टीचर उसे पगड़ती है जहां किम सब को बताती है कि प्रोफेसर ले ने उसे बंदी बनाया था। टीचर उसे ऐसा देखकर उसे फरस्टेट के लिए कहती है जिसके बाद सुयोक उसे अपने उपर उठाकर फरस्टेट के लिए ले जाता है। यहां नर्स उसे लटाती है और उसका टेंपरेचर देखती है और अब वो तुरंट एम्बुलेंस को कॉल करती है। किम अब पुरी तरह जॉम्बी बनने लगती है। यहां क्लास में कुछ लड़किया ली की बात कर रहे होते हैं जहां वो कहती हैं कि प्रोफेसर ली का बेटा गायब नहीं हुआ था। उसने सुसाइट की उसी पीच फ्लास में एक लड़की आती है जो बताती है कि किम सभी को काट रही है। अब टीचर और नर्स किम को एम्बुलेंस से बेचते हैं जहां किम की एम्बुलेंस तेजी से हॉस्पिटल की तरफ बढ़ती है। अब प्र्फेसर ली लाब में पहुशता है जहां वो किम को ना देखकर सोक हो जाता है। तब ही टीचर वहां पहुशती है जो ली को बताती है कि किम को तुरंध हॉस्पिटल ले जाया जा रहा caveat इस पर ली कहता है कि उसे हॉस्पिटल नहीं भेजना चाहिए था अब वो लोग प्रिंस्पल आफिस जाते हैं जहां ली उसे कहता है कि किन को कुरिंटाइन करना होगा हॉस्पिल जाना उसके लिए ठीक नहीं है यह प्रिंस्पल उसे कहता है कि आपने अपने बेटे की वज़ा से सब को परिशान किया है उस पे ली कहता है कि उसके बेटे को टॉर्चर किया जा रहा था इसका जिन्ददार वो प्रिंस्पल को बताता है ली वहाँ से निकलने की कोशिश करता है कि पुलिस भी वहाँ बहुत जाती है उदर फरस्टेड डूम में हम उस नर्स को देखते हैं जहां किन ने उसे काट लिया था जिसके बाद वो वाइरिस तेजी से उसके शरीम में फैलने लगता है और उसकी नाक से खून आ जाता है और दीरे दीरे अब वो जोंबी बनने लगती है यहां स्कूल में अब लंच हो जाता है और सब लोग लंच के लिए बाहर निकलते हैं यहां स्वयोक एक लड़की से बात करने के कोशिश करता होता है जो की क्लास प्रेजिडेंट होती है उदर क्लास क्वारडोर में वो लड़के घूम रहे होते हैं कि तभी उन्हें नर्स का एक जूता मिलता है वो नर्स को भी वहाँ देखते हैं और नर्स का वीडियो बनाने लगते हैं और देखते ही देखते वो नर्स उन्पे हमला कर देती है और एक लड़के को बुरी तरह काट लेती है जिसके बाद वो लड़का भी infected होना शुरू हो जाता है और एक सॉंडी में तब्दील होने लगता है और क्लास के स्टूजेंट्स को काटने लगता है एक लड़का उसे रुखता है कि तभी वो उस पे भी हमला करतेता है तभी हम स्कूल की छट पे एक लड़की रखते हैं उसी लड़की को देखते हैं जो सोसाइट करना चाती है और बॉंडरी पे खड़ी होती है कि पीछे से वही लड़का बहुच जाता है जो उससे समझाता है कि वो ऐसा ना करे वो कहती है कि वो लोग उसका वीड़ो अपलोट कर देंगे अभी वो नीचे देखती है तो क्रास की खड़की से सब बाहर गिर रहे होते हैं और सब एक दूसरे को काट रहे होते हैं उदर एक जोंबी क्लास प्रेज़टेंट पर हमला करने ही वाला होता है कि सूयोक उसे बचा लेता है और उसे भागने को कहता है यहां मेस में ओंजो और यूंग सू बात कर रहे होते हैं कि तभी वहां सबी स्टूडेंट्स भागते हुए आते हैं और मेस के दरवाजा तोड़ देते हैं जिनके पीछे जॉंबी बन चुके स्टूडेंट्स उन पे हमला कर देते हैं और उने खाना चाते हैं और वो लोग एक-एक करके खाने लगते हैं कि तभी एक जॉंबी उन जो की तरफ बढ़ता है वीडियो पसंद है तो लाइक, कमेंड और सब्सक्राइब करें ताकि आपके खानों का सफ़र नहीं चलता रहे मैं मिलता हूँ आपसे एकली वीडियो में किसी और कहाने के साथ Till then, keep watching movies magnitude